नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि world cup 2019 का अड़तीसवां मुकाबला भारत और England के बीच खेला गया, जिसमें पहले बल्लेबाजी करते हुए England की टीम ने 50 ओवर की समाप्ति पर अपनी सात विकेट खोकर तीन सौ सैंतीस रन का लक्ष्य हासिल किया था। इसके जवाब में खेलने उतरी bhartiy team ने 50 ओवर की समाप्ति पर अपने पाँच विकेट खोकर 306 रन ही बना सकी, जिसके परिणाम स्वरूप England की टीम ने यह मुकाबला 31 रन के अंतराल से जीतकर पॉइंट्स टेबल में Pakistan को पछाड़कर टॉप फोर में जगह बनाने में सफलता पाई। bhartiy team की हार के बाद saurabh gangly ने ट्वीट करते हुए अपना गुस्सा जाहिर किया, जिसमें उन्होंने कहा, मेरे पास वह शब्द नहीं है जिसे मैं व्याख्या कर सकूँ जो कुछ हुआ। आप 338 रन नहीं चेस कर रहे थे क्योंकि अब भी आपके पास पाँच विकेट हाथ में थे। मैच के दौरान saurabh gangly ने ट्वीट किया, कोई ड्रेसिंग रूम में है जो यहाँ पूछेगा कि आप वहाँ यानी मैदान पर क्या कर रहे थे। वहीं England के पूर्व कप्तान nasir Hussain ने भी भारत के इस प्रदर्शन को देखने के बाद ट्वीट करते हुए कहा कि यद्यपि virat kohli और rohit sharma ने शानदार पार्टनरशिप की, मगर इसमें कुछ ऐसा था जो मुझे बहुत अजीब लगा। वहीं इन दोनों दिग्गजों के साथ साथ भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व खिलाड़ी और मौजूदा कमेंटेटर आकाश चोपड़ा ने तो कमेंट्री करते हुए खुलेआम यह तक कह दिया कि bhartiy team ने यह मुकाबला जीतने की कोशिश ही नहीं की। तो दोस्तों, आप लोगों के हिसाब से क्या bhartiy team आज का मुकाबला जीत सकती थी या फिर bhartiy team ने जानबूझकर यह मैच हारा? यह आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।